हेलो एवरीवन, सो बिना देरी के इस पार्ट को जल्दी से शुरू करते हैं। सबसे पहले हम उसी लड़की को देखते हैं जिसने कि सारे की सारी प्रॉब्लम क्रिएट की थी, जो कि एक शॉप पे जाती है। तो यहाँ पर उसे एक और बंदी मिलती है, वो उसे सजेस्ट करती है कि मास्टर ने कहा है कि तुम्हें शीपा का काम तमाम आज के आज ही करना है। इसके बाद वो कहती है कि ये क्या बात हुई, मैं तो उसे अभी मार डालूंगी, सो चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद वो रात में छुपते छुपते शीपा को ढूंढते हुए वो सारे गार्ड्स को बेहोश करते हुए अंदर एंटर कर जाती है। शीपा को मारने से पहले शीपा उसके पीछे खड़ी होती है और कहती है कि व्हाट लुकिंग फॉर मी, मुझे ढूंढ रहे हो, बट मैं तुम्हारे हाथ ऐसे नहीं आने वाली। इसके बाद वो शीपा को छोड़कर बाहर भागने लगती है बिकॉज उसे पता चल गया था कि अब उसका काम तमाम होने वाला है। तभी हम देखते हैं कि बहुत सारे गार्ड्स आ जाते हैं और उसे पकड़ लेते हैं। साथ में यहाँ पे कोई मुलांग, लियो जोन, शीपा सभी लोग होते हैं। इसके बाद उसका नकाब हटाया जाता है और सभी लोग उसे पहचान लेते हैं कि ये तो वही लड़की है ना जो कि ड्रेसेस पे काम करती थी और ये दरअसल हम सभी के बीच ट्रेडर बनी घूम रही है। हम बात करें तो शीपा और कोई मलांग को, मतलब ली शोंग को पहले पता था कि यही बंदी है जो कि सब कुछ कर रही थी, लेकिन फिर भी उसे रंगे हाथ पकड़ने के लिए इन सभी ने ये प्लान किया। पूदी को देखते हैं जो कि एज ए कमांडर अपना काम पूरा करती है और चेकिंग स्टार्ट करती है। तो उसे किचन में बहुत सारे ड्रग्स मिलते हैं जिससे कि उन सारे कार्ड्स को गिराया गया था। इसके बाद हुदी भी अब फाइनली ट्रैक पे आ गई होती है और अब वो शीपा को कर्स नहीं कर रही होती है, पर ऐसा मतलब नहीं है कि वो शीपा से जेलस नहीं है और शीपा से उसकी कड़वाहट खत्म हो गई है। वो अभी भी शीपा को उतना ही हेट करती है कि अगर उसे मौका मिले तो उसके बाल पकड़कर बीस सीढ़ी के बाहर फेंक दे और अपने किंग के पास तो कभी उसे आने भी ना दे। सारी सिटी में उस लड़की के मास्टर के लिए दरअसल पूछताछ स्टार्ट हो जाती है, बट वो मास्टर को ज़्यादा स्मार्ट रहते हैं। बंदे के ग्रैंडसन को दरअसल होस्ट पे ले लेते हैं और उसके बाद वो बंदा उन्हें प्रोटेक्ट कर लेता है और वो दरअसल कोई मलांग के हाथ नहीं लगते। पर कोई मलांग को पता था कि जो ड्रग्स उन्हें अभी अभी मिले हैं वो दरअसल उसी बंदे के हैं जो कि पाँच साल पहले इनसे मिला था, और इसीलिए अब कोई मलांग को पता है कि उनका टारगेट कोई और नहीं बल्कि शीपा है। और अब शीपा को ग्राउंड कर कर रखना उतना ही ज़्यादा खतरनाक है जितना कि उसे बाहर छोड़ना, इसीलिए हमें उसे बाहर जाने की आज़ादी देनी पड़ेगी। अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो शीपा बाहर भागने की कोशिश तो ज़रूर करने वाली है बिकॉज उसका नेचर ऐसा ही है। तभी लियोजन कहता है कि वाह मास्टर, मतलब आप ना सबसे ज़्यादा बेस्ट हो। इतने में ही शिवा बाहर से भाग कर आती है और कहती है कि कोई मुलांग, तुमने मुझसे प्रॉमिस किया था कि तुम मुझे बिल्कुल फ्री करोगे, है ना, अब तुम मुझे ग्राउंड नहीं करने वाले। तभी कोई मुलांग कहता है कि हाँ तुम फ्री हो। तभी शीपा कहती है कि क्या मैं सच में फ्री हूँ। इसके बाद वो जल्दी से खुश होते हुए चली जाती है और कहती है कि मैं फ्री हूँ, मैं फ्री हूँ, मैं फ्री हूँ, कोई मुलांग मुझे बंद नहीं करने वाला, पर सुन लो मुझे दोबारा से बंद करने की कोशिश भी मत करना।
बाकी सारी मेट्स को देखते हैं जो कि दरअसल शीपा और ही दुई के बारे में गॉसिप्स कर रही होती है कि ही दुई दरअसल शीपा से जलती है because शीपा को दरअसल माय लॉर्ड मिल गए और ही दुई को कुछ भी नहीं मिला सिवाय दरअसल मिसअंडरस्टैंडिंग और जेलेसी के। ही दुई ये सब कुछ सुन रही होती है और उसे और भी गुस्सा आ रहा होता है। उसके कोवर्कर कहते हैं कि कमांडर आपको ये ज़्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए because मुझे पता है कि आप स्मार्ट हैं, इंटेलिजेंट हैं, आप उस बेकार सी लड़की से क्यों जेलस होंगी। तभी ही दुई कहती है कि अच्छा मुझे सब पता है कि ये सभी लोग मुझे ही कर्ज कर रहे हैं जबकि मैंने इन्हें बचाने की कोशिश की थी। बट सही बात है, इस ज़माने में भलाई किससे याद रहती है, बस गॉसिप करना सभी को आता है। और इसके बाद ही दुई और भी ज़्यादा जेलस होती है because वो दरअसल एक तरह से सही थी, उसने अपना काम किया, बट हाँ पर उसका शीपा से जेलस होना एकदम पर्सनल मैटर है और वो इसे हेल्प नहीं कर सकती। कोई मलांग ली शोंग बनकर फिर से शीपा से मिलने के लिए जाता है और उसके लिए सेलिब्रेशन के तौर पर चिकन और वाइन भी लेकर आता है और कहता है कि ये तो खुशी का माहौल है because कोई मलांग ने आपको फ्री कर दिया। तभी शीपा कहती है कि तुम चुप करो, अभी कुछ भी नहीं हुआ है, अभी तुमने आधा काम भी नहीं किया और तुम पता नहीं क्यों एक्साइटेड क्यों नहीं लग रहे हो। तुम इसे छोड़ो और मेरी बात सुनो कि हमें यहाँ से भागना पड़ेगा। इसके बाद वो मैप दिखाती है और कहती है कि देखो यहाँ पर बाहर भागने का सिर्फ एक ही रास्ता है, वो रास्ता है जब मैं जंगल में मिली थी, मतलब उस फॉरेस्ट से ही रास्ता होगा यहाँ से भागने का। ली शोंग हमें यहाँ से भागना पड़ेगा। तभी ली शोंग कहता है कि वैसे मुझे तो लगता है कि आपको माय लॉर्ड का दरअसल कदर करनी चाहिए because आपको इतनी अच्छे तरीके से ट्रीट करते हैं। शीबा कहती है कि एक मिनट, वैसे तुम दाशिया सिटी से बिलोंग करते हो कि बीस सिटी से, because तुम्हारा मन तो होता ही नहीं है दाशिया सिटी जाने का, है ना, ऐसा लगता है मुझे। तभी वो समझ जाती है और कहती है कि देखो मुझे तुम पे कुछ फिशी लग रहा है। इसके बाद वो जल्दी से भाग जाता है ताकि शीबा को और भी ज़्यादा उस पर शक ना हो। और जाकर लियोजन से कहता है कि अब हमें कुछ और करना पड़ेगा because शीबा को मुझ पर शक होने लगा है। तभी लियोजन कहता है कि क्या? तभी कोई मलांग कहता है कि हाँ अब मुझे शीबा को बाहर ले जाना पड़ेगा, मैं उसे जंगल में घुमाऊंगा, उसे रास्ता तो वैसे भी नहीं मिलने वाला बिकॉज बी सिटी सबसे छुपी हुई है और बिना मैजिक के उसका गेट ओपन नहीं किया जा सकता और वो सिर्फ और सिर्फ कोई मलांग ही कर सकता है। इसके बाद लियोजन कहता है कि my lord you are the best. इसके बाद हम देखते हैं कि लियोजन दरअसल होंगशियो को काम में उलझा लेता है, वो शीपा और कोई मलांग को परेशान ना करे। यहाँ पे होंगशियो भी अपना चांस देखने लगती है कि शायद लियोजन उसे पसंद करता है, तभी तो उसे मिलने के लिए बुला रहा है। यहीं पर शीपा और कोई मलांग मौका देखकर वहाँ से भाग जाते हैं। तभी शीपा कहती है कि रुको, हमने बहुत सारी सामान तो पैक कर लिया है बिकॉज हमें जंगल में थोड़ा टाइम तो लगेगा, लेकिन उससे पहले हमें अपना हुलिया चेंज करना पड़ेगा। और शीपा अपना फेवरेट मेकअप फिर से कर लेती है लड़कों वाला और कहती है कि अब लग रही हूँ मैं ना जेंटलमैन। इसके बाद वो कहती है कि हनी बाहर आओ, और हम देखते हैं कि वो हमारे मिस्टर बीस्ट किंग कोई मुलांग को लड़की बना देती है। इसके बाद हमारे कोई मलांग कम से कली बने वहाँ से बाहर निकलते हैं और वो कुछ ज़्यादा ही सुंदर लग रहे थे कि जैसे ही वो गेट पर बाहर जाने के लिए होते हैं सारे गार्ड्स सिर्फ और सिर्फ कोई मलांग को ही देखे जा रहे थे कि बेचारा कोई मलांग भी एक बार शर्मा जाता है कि बस ठरकी, इन ठरकी नज़रों से देखना मुझे बंद कर दो, मैं तुम्हारा माय लॉर्ड हूँ, कोई लड़की नहीं। पर वो गार्ड्स उसे घूर घूर कर देखते जा रहे थे कि जैसे कि उसकी जान ही निकाल लेंगे। तभी कोई मलांग भी थोड़ा अशेम फील करने लगता है, जैसे कि उसे खाए जाएंगे, और कहता है कि शीपा से मेरे थोड़े करीब आओ ना। तभी शीपा कहती है कि ओ हेलो, मेरी वाइफ की तरह ऐसे घूर घूर क्यों देख रहे हो, आंखें निकाल लूंगी, मतलब तुम सभी की आंखें निकाल लूंगा, इसीलिए चुप करो और हनी तुम मेरे करीब आओ। और उसके बाद शीपा हमारे कोई मलांग को ज़ोर से पकड़ती है और वहाँ से ले जाती है। जंगल में काफ़ी ढूंढने के बाद इन सभी को कुछ भी नहीं मिलता। बारिश होने लगती है और शीपा और कोई मलांग एक जगह पर छुप जाते हैं। तभी कोई मलांग और शीपा एक दूसरे से अपनी पर्सनल बातें शेयर करते हैं। शीपा पूछती है कि तुम्हारी लाइफ कैसी थी। तभी कोई मलांग उसे बताता है कि उसका एक छोटा ब्रदर भी है। उसके फादर उससे हमेशा स्ट्रिक्ट रहते थे ताकि फैमिली बिजनेस संभाल सके, लेकिन जैसे ही वो दोनों बड़े हुए तो उनकी फैमिली की डेथ हो गई और उसके बाद उसके और उसके ब्रदर के बीच में कॉन्फ्लिक्ट हो गया इस बिजनेस को लेकर, इसीलिए वो थोड़ा सैड है। तभी शीपा कहती है कि तुम्हारे अकॉर्डिंग मेरी लाइफ तो बहुत अच्छी है, मेरे मॉम एंड डैड एक दूसरे से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और उन्होंने मुझे कभी भी फोर्स नहीं किया। उसके बाद शीपा को अचानक अचानक से फीवर हो जाता है और वहीं पर ली शोंग के कंधे पर सो जाती है, मतलब कोई मलांग के कंधे पर। उसके बाद कोई मलांग उसे पहले वापस लेकर आ जाता है। सभी लोग इस बारे में गॉसिप्स करने लगते हैं कि कोई मलांग और शीपा का रिलेशन बहुत ही ज़्यादा रोमांटिक है बिकॉज माय लॉर्ड उससे बहुत ही ज़्यादा प्यार करते हैं। शीपा की आंख खुलती है तो सबसे पहले ली शोंग का नाम लेती है बिकॉज ली शोंग कहीं भी नहीं मिलता। होंगशी उसे बताती है कि ली शोंग ली शोंग का तो पता नहीं, पर माय लॉर्ड आपको यहाँ पर लेकर आए थे। शीपा अपने कपड़े देखती है और कहती है क्या उसने मेरे कपड़े उतारे? तभी यहाँ पर होंगशू कहती है कि नहीं नहीं, आपके कपड़े तो मैंने चेंज किए हैं और शादी से पहले वो आपको टच भी नहीं करेंगे, सो रिलैक्स। शीपा कहती है कि तो ठीक है, नहीं तो मैं उसे जान से मारने के पैतरे आजमाती। इसके बाद वो ली शोंग के लिए परेशान होती है, पर ली शोंग उसे कहीं भी नहीं मिलता। भागते हुए वो दरअसल कोई मलांग के पास जाती है और कहती है कोई मलांग, तुमने ली शोंग के साथ क्या किया, तुमने उसे मार दिया क्या? यहाँ पर हम कोई मलांग को देखते हैं जो कि इस बात से अनॉय हो रहा था कि शीपा उसकी क्वीन बनने वाली है, बट वो उसे ली शोंग के फॉर्म में क्यों पसंद करती है। इसके बाद थोड़ा गुस्सा हो जाता है और शीपा उसे डबल गुस्सा होकर वहां से भाग जाती है। शीपा का दिल दोबारा से जीतने के लिए बिकॉज क्यों मलांग को पता था कि ये सब कुछ काम नहीं आने वाला। इसके बाद वो दरअसल शीपा के दाशा सिटी में जाते हैं और वहाँ से बहुत सारे रोमांस नोवेल खरीद लेते हैं। उसके बाद उनको रात दिन बैठ कर पढ़ते हैं। यहाँ पर ल्यूजन को भी उसका थोड़ा ज्ञान दे देते हैं कि तुम्हें होंगशो के लिए थोड़ा काम आएगा। यहाँ पर हम ल्यूजन को देखते हैं जो कि खर्राटे मार के सो जाता है, बट माय लॉर्ड उसे बड़े इंटरेस्ट के साथ पढ़ते हैं और ल्यूजन को बताते हैं कि मुझे सबसे अच्छा आइडिया मिला लड़की का दिल जीतने का कि उससे जल्दी से शादी कर लो। इसके बाद वो अनाउंस करता है कि जाओ सब जगह अनाउंस कर दो कि मैं शीपा से सात दिनों के अंदर शादी करूंगा। यहाँ पर होंग शू एक गुड और बैड न्यूज शीपा को बताती है कि माय लॉर्ड आपसे सात दिनों के अंदर शादी करने वाले हैं। तभी शीपा कहती है कि मैं अभी भी सपने में हूँ ना। इसके बाद दोबारा सो जाती है। तभी होंगशू कहती है कि नहीं नहीं, ये सपना नहीं है।
आफ्टर दैट वो उठकर चिल्लाने लगती है और कहती है कि क्या मुझे ये शादी नहीं करनी। इसके बाद वो ज़ोर से चिल्लाती है कि सारा महल अपने सिर पर उठा लेती है। शीबा को यहाँ के तौर तरीके सिखाने के लिए भी यहाँ पर कई सारे लोग आते हैं, पर शीबा अपना सेक्सी सा डांस दिखाकर उन्हें एम्बेरस कर देती है, जो कि दरअसल अपनी नौकरी छोड़कर ही वहाँ से भाग जाती हैं और कहती हैं कि प्लीज़ माय लॉर्ड, मुझे नौकरी नहीं करनी, मुझे दरअसल माई ग्रेस को कुछ भी नहीं सिखाना, बस मुझे यहाँ से जाने दीजिए, प्लीज़ प्लीज़ मैं आपके हाथ पर पड़ती हूँ। तभी यहाँ पर तभी यहाँ पर कोई मुलांग कहता है कि क्या, तभी वो कहती हैं कि मैंने इतनी बेशरम लड़की आज तक कहीं नहीं देखी, इसलिए प्लीज़ मुझे जाने दीजिए, मुझे अपनी इज्जत का ख्याल है। तभी यहाँ पर कोई मुलांग कहता है कि ओके आप जा सकती हैं, और इसके बाद अपनी नौकरी छोड़कर ही भाग जाते हैं। शिवा कहती है कि देखा मेरा कमाल। खुदी को देखते हैं जो कि परेशान हो रही होती है और भागते हुए कोई मुलांग के पास जाती है और कहती है कि माय लॉर्ड, ये आप क्या करें, आपका दिमाग खराब हो गया क्या? जब से वो लड़की आई है आपके दिमाग पर उसने जादू कर दिया है। तभी यहाँ पर कोई मुलांग कहता है कि होदी तुम चुप करो, तुम कुछ ज़्यादा ही आउट ऑफ लाइन हो रही हो। तभी होदी चुप नहीं होती और कहती है कि देखा ना, मैंने कहा था कि वो लड़की सिर्फ उसे आपको सिड्यूस कर रही है, प्लीज़ उसे दूर रहिए, वो काला जादू भी करती है। तभी कोई मुलांग कहता है कि बस चुप करो। शीबा को तो बस रिजेक्ट होना था। तभी वो कहती है कि हाँ होदी सही कह रही है, मैं आपके लायक नहीं हूँ और मुझे आपसे शादी करनी भी नहीं है। बट कोई मुलांग कोई भी बात नहीं सुनता। शीबा को एक ट्रेडिशन के बारे में बताया जाता है कि उसे दरअसल इस महल के मिनिस्टर्स के लिए खाना तैयार करना है, इसके बाद वो आपको रेटिंग देंगे खाना अच्छा लगा या नहीं। शीबा सोचती है कि अच्छा तो ये मेरा मौका है, मैं ऐसा खाना बनाऊंगी कि ज़िंदगी में वो लोग खाना खाना ही भूल जाएंगे। और इसी के साथ हमारा ये पार्ट ये एंड हो जाता है। मैं द नेक्स्ट पार्ट के साथ। Thank you so much guys for watching.